और अब बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं कल की, जो कि बेहद अहम रहने वाला है। बहुत ही खास कल का दिन है क्योंकि कल चंपई सरकार को फ्लोर टेस्ट में आना है, बहुमत हासिल करना है और इसके अलावा हेमंत सोरेन के लिए भी कल का दिन बहुत बड़ा है। एक तो उन्हें फ्लोर टेस्ट में शामिल होना है और उसके अलावा जो ईडी की गिरफ्त में लगातार वो हैं, तो ईडी की तरफ से अगला कदम क्या होगा कि ईडी की गिरफ्त से बाहर ना निकल पाए हेमंत सोरेन। इसके लिए जो लगातार आरोप ईडी लगा रही है, उन आरोपों को कैसे साबित किया जाए, इसकी कोशिश होगी। गिरफ्तारियां हो सकती हैं और जो बड़गाई के सीआई हैं उन्हें रिमांड पर लेने की कोशिश ईडी करेगी। कल अगर रिमांड मिल जाती है तो ईडी की ये भी कोशिश होगी कि दोनों को आमने सामने बिठाकर तमाम सवाल लिए जाएं, तमाम सवाल किए जाएं, क्रॉस चेक किया जाए। हमारे साथ नीरज भी जुड़े हुए हैं, नीरज का रुख करते हैं। नीरज, कल का दिन बहुत अहम है हेमंत सोरेन के लिए और champai soren दोनों के लिए। इन सब के बीच ईडी की भी कोशिश होगी कि वो ज्यादा से ज्यादा रिमांड हासिल करे। बड़गाई के सीआई उनके गिरफ्त में है, अब वो रिमांड पर लेगी ईडी। उसके बाद क्या ये बहुत मुमकिन है कि दोनों को आमने सामने रखा जाए?
देखिए, बिल्कुल मुमकिन है कल इसको लेकर सुनवाई होना। इससे पहले जो है पीएमएलए कोर्ट में बड़गाई के सीआई को प्रोड्यूस किया गया था और उसके बाद जो है दोनों ओर से बातें रखी गई थी और उसके बाद फैसला जो था सुरक्षित रख लिया गया था। और कल ऐसे में कल जो है उसके मामले में फैसला आना है और कल देखने वाली बात होगी कि क्या पीएमएलए कोर्ट से बड़गाई के सीआई को जो है रिमांड पर लिया जाता है ईडी की ओर से, ये कोर्ट से मिलता है कि नहीं। लेकिन अगर रिमांड पर लिए जाते हैं या फिर कोर्ट से इजाज़त मिलती है तो हेमंत सोरेन के सामने बैठाकर जरूर पूछताछ होगी, क्योंकि बड़गाई के सीआई जो भानु प्रताप प्रसाद है उनके ही आवास पर जब छापेमारी हुई थी 13 अप्रैल को पिछले वर्ष, तब ये मामला उजागर हुआ था और पूरे ज़मीन घोटाले का मामला कहीं ना कहीं सामने आया था और कई पेटियां जो है कागजात बरामद की गई थी उनके आवास से और एक साथ 7 लोगों की गिरफ्तारी हुई थी और बहुत सारे जो इनपुट्स मिले थे और रिमांड में लेकर कई दिनों तक इन लोगों से पूछताछ की गई थी। इन लोगों से पूछताछ के बाद ही ये खुलासा हुआ था कि कहीं ना कहीं हेमंत सोरेन की भी कहीं ना कहीं संलिप्तता है और हेमंत सोरेन ने भी राजधानी रांची में एक ज़मीन ले रखी है जो कि भुइयारी ज़मीन है, नहीं लिया जा सकता है लेकिन गलत तरीके से लिया है और मुख्य आरोप जो है हेमंत सोरेन पे यही लगा हुआ है। इसी को लेकर जो है खींचतान चल रही थी। कभी ईडी की ओर से लगातार जो है समन भेजा जा रहा था और हेमंत सोरेन जवाब नहीं दे रहे थे। हालांकि पूछताछ के बाद जो है उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। तो कल का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है हेमंत सोरेन के लिए भी और ईडी के लिए भी। अगर रिमांड पर लेती है ईडी और पूछताछ करती है हेमंत सोरेन से सामने में बैठाकर, तो कहीं ना कहीं मामला जो है और उजागर होगा, खुलकर और सामने आएगा कि संलिप्तता कितनी रही हेमंत सोरेन को, क्योंकि हेमंत सोरेन जो है लगातार बोलते रहे हैं कि उनकी तरफ से कोई गलती नहीं हुई है, गलत तरीके से जो है गिरफ्तारी कर ली गई है, उन्होंने कोई अपराध नहीं किया है और जिस ज़मीन के बारे में बोला जा रहा है वो ज़मीन उनकी नहीं है और न उन्होंने खरीदने की कोशिश की है। हालांकि आरोप लगते रहे कि हेमंत सोरेन ने प्रशासनिक अधिकारियों को लगाकर जो है वहाँ उस ज़मीन की चार दीवारी करवाई, घेराबंदी करवाई और कहीं ना कहीं अपने हक में जो है अपने अधिकार में लेने की कोशिश की पूरी ज़मीन को, जिसको लेकर लगातार उन पर आरोप लगता रहा और इसी आरोप के तहत जो है आगे की जो जांच है आगे बढ़ती रही और आखिर में उनकी गिरफ्तारी हुई। तो कल का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। हालांकि हेमंत सोरेन से लगातार जो है पूछताछ हो रही है, कल भी कई घंटे तक पूछताछ हुई है, आज दिन भर पूछताछ चली है और ईडी कार्यालय में ही एक विशेष रूप में हेमंत सोरेन को पूछताछ के बाद रात में रखा जा रहा है। और जो आम तरीके से जो और भी जो अभियुक्त होते हैं जिन्हें रिमांड पर लिया जाता है, उसी तरीके से हेमंत सोरेन के साथ भी जो रवैया, हालांकि सुबह मेडिकल की टीम एक पहुंची थी, मेडिकल जांच की है और मेडिकल जांच में ये पता चला कि सभी चीज़ें जो है वो सामान्य है, चाहे अगर हार्ट बीट की बात कर ले, ब्लड प्रेशर की बात कर ले या सभी चीज़ों को, ये सामान्य है। तो ये लगातार जो है चलने वाला हाईकोर्ट की कोर्ट के निर्देश के बाद जो है ये प्रक्रिया चल रही है, जहां मेडिकल जांच भी की जा रही है और कल भी मेडिकल जांच की जाएगी। और साथ ही साथ देखिए कल फ्लोर टेस्ट भी होना है जो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। और कल हेमंत सोरेन को लगभग 11 से 12 यानी कि 1 घंटे का समय जो है कोर्ट से मिला है। कोर्ट से ये कहा गया है कि आप फ्लोर टेस्ट में शामिल हो सकते हैं, अपने मत अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। और champai soren सरकार की कल जो है परीक्षा है और विधायक भी जो है बाहर हैं, और लेकिन आज देर रात जो है विधायक जितने भी गए हुए हैं वो लौट जाएंगे और कल के होने वाले फ्लोर टेस्ट में शामिल होंगे। तो कल जो है परीक्षा हेमंत सोरेन के लिए भी है और परीक्षा champai soren के लिए भी है। आसिया,
कल का दिन बहुत अहम है, कोर्ट के लिहाज से भी बहुत अहम है। हेमंत सोरेन की याचिका पर भी कल सुनवाई होनी है। नीरज, उससे कितनी राहत की उम्मीद है?
देखिए वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हुई थी उसी रात एक याचिका फाइल की गई थी झारखंड हाई कोर्ट में और उस याचिका को बहुत जल्दबाजी में दाखिल किया गया था और ये लग रहा था कि उस रात में ही झारखंड हाई कोर्ट में सुनवाई होगी, लेकिन किसी वजह से सुनवाई नहीं हो पाई। अगले दिन जब सुनवाई हुई तब ये पता चला कि जो हेमंत सोरेन के अधिवक्ता है राजीव रंजन, वो याचिका को वापस लेना चाहते हैं, जिसके बाद जो है ईडी के जो अधिवक्ता हैं उन्होंने न्यू दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपनी बातों को रखा और उन्होंने कहा कि उस मामले में जो है वो जवाब दाखिल करने के लिए समय चाहते हैं। हालांकि उसके बाद जो है हेमंत सोरेन के अधिवक्ताओं ने कहा कि क्योंकि सिचुएशन बदल गया है, क्योंकि जो चैलेंज किया गया था वो सबसे पहला चैलेंज था समन को लेकर, लेकिन क्योंकि हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हो गई थी तो सिचुएशन बदल गया था, उनकी गिरफ्तारी हो चुकी, तो इसको लेकर जो है आईए एक फाइल करना चाहता था, एक हस्तक्षेप याचिका फाइल करना चाह रहे थे, लेकिन कोर्ट से समय नहीं मिला था, समय बाद में मिला। लेकिन क्योंकि ईडी के जो अधिवक्ता है उन्होंने समय मांग लिया था और समय था 5 फरवरी यानी कि कल का दिन, तो कल का दिन जो है सुनवाई होना है। इससे पहले जो है 3 फरवरी को हेमंत सोरेन की ओर से याचिका जो है आईए दाखिल की गई, हस्तक्षेप याचिका, और उसमें गिरफ्तारी को चुनौती दी गई है और ये बातें कही गई है कि राजनीतिक विद्वेष के कारण जो है उनके ऊपर कार्रवाई की गई है, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है। तो ये तमाम बातें जो है वो हस्तक्षेप याचिका में इंक्लूड की गई है, बताई गई है, जिसको लेकर कहीं ना कहीं कल सुनवाई होनी है। तो हेमंत सोरेन के लिहाज से कल का दिन भी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि वो उनको कहीं ना कहीं इंतजार होगा कि हाईकोर्ट से उन्हें राहत मिले। हालांकि सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली थी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था क्योंकि आपके मामला जो है ऑलरेडी हाईकोर्ट में है, ऐसे में हाईकोर्ट का मामला जब तक खत्म नहीं होता सुप्रीम कोर्ट आना गलत है। तो कह सकते हैं आसिया, कल हेमंत सोरेन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है। अगर बात करें फ्लोर टेस्ट की या फिर बड़गाई के अंचल सीआई जो रिमांड पर लेने की बात चल रही है वो, या फिर जो याचिका दाखिल की गई है उनकी गिरफ्तारी को लेकर जो उन्होंने चैलेंज किया है उस लिहाज से भी।
चलिए नीरज, बने रहिए हमारे साथ। तो कल का दिन बेहद अहम, क्योंकि फ्लोर टेस्ट साबित करना है चंपई सरकार को और इस फ्लोर टेस्ट में अपने मत का इस्तेमाल करने के लिए हेमंत सोरेन भी पहुंचेंगे और जो सरकार गिर गई थी उस सरकार को बनाने की तमाम कोशिशें लगातार पहले से हेमंत सोरेन कर रहे थे। जब वो सीएम थे उस दौरान कई बैठकें हुई थी और उसी की रूपरेखा ये है कि champai soren की सरकार बनी है और इस सरकार को बचाने के लिए अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने पहुंचेंगे विधानसभा हेमंत सोरेन और इसके लिए 1 घंटे की उन्हें विशेष छूट दी गई है। लेकिन इन सब के बीच में ईडी के तमाम सवालों का जवाब हेमंत सोरेन दे रहे हैं। अब क्या उन सवालों से संतुष्ट हो रही है ईडी या जो आरोप लगाए हैं ईडी ने उनके सबूत इकट्ठा कर लिए जा रहे हैं या कर लिए गए हैं, ये भी देखना काफी दिलचस्प होगा। इन सब के बीच कल का दिन इसलिए भी अहम है क्योंकि कोर्ट के कई और फैसले आने हैं, कई और मामलों में सुनवाई होनी है जो सीधे हेमंत सोरेन से जुड़ी हुई नजर आती है।
5 राज्य, 61 शहर, 150 प्रोजेक्ट और एक वास्तु विहार। नई सोच, नया घर, बनाए रखिए अपना प्यार, सेवा में है वास्तु विहार।
घर के लिए ग्रोसरीज की जरूरत हो या चाहिए फल और सब्जी, डेयरी या बेकरी प्रोडक्ट्स चाहिए या beverages, snacks and branded foods चाहिए हो या ब्यूटी प्रोडक्ट्स, अब इनके लिए अलग अलग दुकानों की तलाश हुई खत्म, क्योंकि रांची में खुल गया है केस्टो मार्ट, जो रखे आपका और आपके बजट का ख्याल। हर सामान पर 5% की छूट, होम डिलीवरी की सुविधा भी।
आज ही पधारें। Kestomart, one stop solution for every customer's requirements. Call 9153989339।
IIT JEE NEET aspirants के सपने को पंख देने आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट। यहाँ है smart classroom, 1-to-1 doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor। Foundation classes from class 6 onwards. For your bright future visit Complete Solution Institute.